Hi guys, my name is Zul and welcome back to channel. और गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं blackheads and Whiteheads, जैसे कि आपको थंबनेल से पता लग ही गया है। तो गाइस वैसे तो मेरी बहुत सारी वीडियोस जो है, मोस्टली मेरी जो वीडियोस होती हैं वो आप ही के भेजे हुए टॉपिक्स में से मैं पिक करता हूं और उसके ऊपर मैं फिर वीडियो बनाता हूं। बट हाल ही में गाइस मैं एक सेल्फी ले रहा था और मुझे मेरी नोज़ पर बहुत ही ज़्यादा तो विजिबल नहीं हो रहे हैं, बट हल्के से मुझे Whiteheads जो हैं वो नज़र आए। तो मैंने उसको रिमूव करने के लिए घर पर ही मैंने सोचा, क्योंकि ज़्यादा तो है नहीं, तो मैंने सोचा क्यों कोई प्रोडक्ट लाया जाए और वो फिर यूज़ किया जाए, क्यों ना घर पर ही कोई इसका जो है सॉल्यूशन देखा जाए। तो मैंने यूट्यूब पर और गूगल पर दोनों ही जगह सर्च किया और मुझे बहुत सारी वीडियोस मिली जिसमें बताया जा रहा था कि आप toothpaste और टूथब्रश की मदद से, इन दोनों चीज़ों की हेल्प से अपने blackheads और जो आपके Whiteheads हैं आपकी नोज़ पे या आपके चिक्स पे, उनको आप रिमूव कर सकते हो। तो वो वीडियोस मैंने देखी और उन पे गाइज आप यकीन नहीं करोगे, देख सकते हो आप मिलियंस में व्यूज़ हैं। मतलब मेरे पूरे चैनल पे इतने व्यूज़ नहीं है जितने इस एक वीडियो पे व्यूज़ थे, और बहुत सारे लोगों ने ये वीडियो बना रखी है। बट इन वीडियोस के अंदर मुझे एक जो प्रॉब्लम नज़र आई वो ये है कि किसी ने भी before and after photo share नहीं किए हैं। सब ने बस यूज़ करके दिखाया और कह दिया कि जी हाँ आपके blackheads जो हैं, Whiteheads जो हैं वो रिमूव हो जाएंगे, बट किसी ने भी बिफोर एंड आफ्टर फ़ोटोज़ नहीं शेयर की। तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कितना इफ़ेक्टिव है ये, और इस वीडियो के अंदर मैं लाइव आपके सामने, लाइव तो नहीं कह सकते बट हाँ इस वीडियो में मैं आपके सामने यूज़ करूँगा ये हैक, ट्राई करूँगा अपने ऊपर जिस तरह बताया जाता है उन वीडियोस के अंदर, और उसके बाद मैं बिफोर एंड आफ्टर फ़ोटोज़ आपके साथ शेयर करूँगा और देखते हैं क्या ये हैक काम करता भी है या बस ऐसे ही लोगों ने वीडियोस बना रखी हैं और इतना ज़्यादा जो है इसकी हाइप क्रिएट हुई हुई है। So let's start this video and let's try this hack guys. तो गाइस इस हैक को ट्राई करने से पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम Whiteheads और blackheads आखिर होते क्यों हैं। तो गाइस बहुत ही सिंपल है, जिनकी ऑयली स्किन है, होता क्या है, ऑयल हमारे जो पोर्स होते हैं जहाँ से हमारा जो स्वेट हम करते हैं, वो जो पोर्स होते हैं हमारी स्किन के, उनके बाहर ऑयल जम जाता है, ऑयल इकट्ठा हो जाता है और उसमें बहुत सारा डर्ट, ये पॉल्यूशन जो भी आप बाहर जाते हो वो सब जम जाता है, जिसकी वजह से आपका जो पोर है वो ब्लॉक हो जाता है और उस पर जो डर्ट वगैरह होती है वो ही बेसिकली जो है आपका blackheads और Whiteheads होते हैं। blackheads में थोड़ा ये होता है कि वो डेड आपकी स्किन वहाँ से कर देता है, उसमें बैक्टीरिया भी हो जाता है। और Whiteheads में इतने ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ आपके पोर्स जो हैं ब्लॉक हुए हैं ऑयल की वजह से, और उसमें इतना ज़्यादा आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप Whiteheads को ही रिमूव कर देते हो, उनका ट्रीटमेंट ही आप कर लेते हो, तो आपको blackheads होने का खतरा जो है वो बहुत कम हो जाता है। सो ये तो बात हो गई थोड़ी सी blackheads और Whiteheads के बारे में। चलिए अब हम ट्राई करते हैं वो तरीका जिससे बताया जाता है कि आपके blackheads और Whiteheads जो हैं वो रिमूव हो जाते हैं। तो गाइस दोनों चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हैं ये हैक ट्राई करने के लिए। बताया जाता है, मैंने जितनी भी वीडियोस देखी उन सब में बताया गया है कि आपको जो टूथब्रश लेना है वो लेना है पुराना, नया टूथब्रश आपको नहीं लेना है जिसके ब्रसल्स जो हैं वो काफ़ी सॉफ्ट हो गए हों। तो ऐसा ही आप देख सकते हो टूथब्रश जो है वो मेरे पास अवेलेबल है। और दूसरा toothpaste आप कोई सी भी ले सकते हो, सबने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स की toothpaste जो है वो यूज़ की हैं, जितनी भी मैंने वीडियोस देखी हैं। तो मेरे घर में आप डाबर की रेड जो थी वो अवेलेबल थी, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे ही यूज़ कर लिया जाए। सो चलिए ट्राई करते हैं इसे। चलिए हम थोड़ा सा जो है वो ले लेते हैं पहले। अब हमने थोड़ी सी toothpaste ले ली, आप जैसे कि देख सकते हो। चलिए अब मैं इसे ट्राई करता हूँ मेरी नोज़ पे। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अच्छे से अपने नोज़ पे अच्छे से इसे रब कर लिया है। चलिए अब मैं इसे वॉश कर लेता हूँ। नॉर्मल टैप वाटर से वॉश करने को बताया है, कोई कोई गर्म पानी से भी कहता है, बट आप टैप वाटर ज़्यादातर मैंने देखा जितनी भी वीडियोस मैंने देखी। तो चलिए मैं अपना टैप वाटर से इसे वॉश कर लेता हूँ और उसके बाद मैं फ़ोटो क्लिक करूँगा, क्योंकि इतना ज़्यादा जस्टिफाई नहीं कर पाता है, जूम आउट ही करके देखना पड़ता है। तो चलिए पहले मैं धो लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ मैंने अच्छे से अपनी नोज़ को पानी से अच्छे से धो लिया है, जैसे कि आप देख सकते हो। और आप यकीन नहीं करोगे, आप बिफोर और आफ्टर फ़ोटोज़ खुद देख सकते हो, ये सच में काम करता है। मुझे वैसे इस पर इतना यकीन नहीं था, बट हाँ ये सच में काम करता है। आप भी कर सकते हो, अपने Whiteheads और blackheads को इस तरीके से रिमूव कर सकते हो। बट गाइस मैं थोड़ी सी बातें आपको बताना चाहूँगा जिसका आप ध्यान रखना। एक तो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली इसे यूज़ मत करना, ये कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, ये एक टेम्परेरी सॉल्यूशन है। और दूसरी बात कि आप बहुत ज़्यादा देर तक रब मत करना, चाहे आपके blackheads रिमूव हों या ना हो। बहुत ज़्यादा देर तक आप ब्रश को अपनी नोज़ पर या अपने चिक्स पर जहाँ भी आपके blackheads होते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा देर तक इसे रब मत करना। उससे होगा ये कि आपके रैशेज़ पड़ जाएंगे, स्किन पर रेडनेस हो जाएगी और आपको और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि कई बार क्या होता है, जो बहुत ज़्यादा पुराने blackheads हो जाते हैं वो इतने ईजिली नहीं रिमूव होते हैं, वो इतनी ईजिली रिमूव नहीं हो पाते हैं, तो वहाँ पर ये बिल्कुल फेल हो जाएगा और फालतू में आप अपनी स्किन को और भी ख़राब कर लोगे। तो हाँ, अगर हल्के फुल्के ब्लैक हेड्स, जैसे कि मुझे हल्के फुल्के Whiteheads जो थे वो मेरी नोज़ पे थे जो कि रिमूव हो गए, तो हाँ आपके भी रिमूव हो जाएंगे। बट अगर बहुत ज़्यादा हैं तो मैं आपको कंसल्ट करूँगा कि या तो आप कोई अच्छा मार्केट से जो peel out blackheads peel out mask आते हैं वो यूज़ करें, या फिर बहुत ही ज़्यादा अगर उससे भी आपका सोल्यूशन नहीं होता है तो आप अच्छे डॉक्टर के पास जाएं, उनसे कंसल्ट करें। और blackheads और Whiteheads से बचने का बहुत अच्छा तरीका ये है कि आप अपनी स्किन को साफ़ रखें, उस पर डर्ट या पोल्यूशन वगैरह जो भी होता है या ऑयल बहुत ज़्यादा अपने फेस पे ना बनने दें। ये सब अगर आप ठीक से कर लोगे, अपने फेस को क्लीन रखोगे, अपनी जो स्किन है उसको क्लीन रखोगे, तो आपको blackheads होंगे ही नहीं। So this is it guys. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए, बेल आइकन प्रेस कर लो। और आपको वीडियो अच्छी लगी या बुरी लगी या आप कोई सजेस्ट करना चाहते हो, कुछ भी हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, या आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हो। And thank you for watching.